लोग पूछते हैं कि इतना दर्द कहां से लाते हो, कैसे बताएं कि खुद को बरबाद किये बैठे हैं, जो रोज अंदर से जर्रा जर्रा तोड़ती है, किसी अजीज की याद लिये बैठे हैं, इन हस्ते हुए चेहरों से कहां अंदाजा लगता है साहव, इन हस्ते हुए चेहरों से कहां अंदाजा लगता है साहव, ये मुश्कुराते हुए लोग कितनी अधूरी मुराद लिये वैठे हैं, हरार महादेब सभी को, मेरा नाम संध्या यादव है, तर्जे सुखन को बहुत बहुत धन्यबाद मुझे मंच ब्रदान करने के लिए, तो हम सुरुआत करते हैं अपनी नजम की, कि कभी गर मिली फुरसत, तो तेरे गुनाहों का हिसाब लिखेंगे, तुदेखना हम तुष पे किताब लिखेंगे, बेवफा तो अलफाज पुराना हुआ मतलवी इश्क उसका नाम रखेंगे तु देखना हम तुछ पे किताब लिखेंगे आगाज से लेकर अंजाम लिखेंगे आशुओं से नम हर वो साम लिखेंगे तेरे इश्क में गुजारी उम्र लिखेंगे तेरे नाम का हर पैगाम लिखेंगे तू देख ना हम तुझ पे किताब लिखेंगे हाँ अलफाजों में तेरा जिक्र होगा मगर तू अपनी एहमियत खो चुका होगा मेरी जान तब तक तू मेरी कहानी का बस एक किरदार हो चुका होगा अपनी गुम मासूमियत तेरी चाला की लिखेंगे तेरा दिखावा तेरा चलावा तेरी बेवा की लिखेंगे जो कई दफा सजा कर तोड़ दिया हर वो तूटा ख्वाव लिखेंगे तेरे दिये अधेरे अपने बुजाए आफताव लिखेंगे तु देखना हम तुझ पे किताब लिखेंगे तुझसे हारी हुई हर बाजी लिखेंगे इश्क के खेल मैं तुझे खिलाडी लिखेंगे तुझसे हारी हुई हर बाजी लिखेंगे इश्क के खेल मैं तुझे खिलाडी लिखेंगे जो खामोसी में समा गए कभी तेरे हर उस सवाल का जवाब लिखेंगे तो देखना हम तुझ पे किताब लिखेंगे एक और नजम है कि अरसे पहले एक प्रेम कहानी थी एक मासूम सी लड़की किसी सर्फिरे की दिवानी थी नाजुक उम्र का दौर था नई नई रवानी थी वो एहसास अंजाना सा शायद महबत की आगवानी थी उसके दिल में किसी के लिए जगा बनने लगी थी वो लाख पावंद मगर उसके लिए बदलने लगी थी वो चहरा जिसका छुप छुप के दीदार किया करती थी वो एक ज़लक उसकी जिस पे सब बार दिया करती थी वो जिसके एब भी उसको पाक लगते थे उस सादा सी सक्सियत के आगे सहजादे भी खाक लगते थे उन भोली सी आखों की गहराई उसे मारती थी वो मासूमियत जिसके वो सदके उतारती थी उससे कोई तालुक कोई वास्ता न था वो मंजिल लगने लगा था मगर कोई रास्ता न था सुभरिया सुभरिया इस खामोस इसको वर्सों हो गए उस पे मरते उसे अर्सों हो गए फिर हिम्मत करके एक रोज राबता किया, अपनी महबत के लिए तैयार रास्ता किया, मगर एक पल मैं उसके जज़वातों को बेकार कर दिया, हाँ लड़के ने उसकी महबत से इंकार कर दिया वो बहुत रोई थी उस दिन ये इनकार साइद उसे बहुत चुबा था तकलीफ हद से बढ़ी थी दिल अंदर से दुखा था खेर महबत तो मुम्किन ना हुई ये तालुक दोस्ती में बदल गया वो दोस्त जिस पर वो जान देती थी वो दोस्त जिसकी आहट भी पहचान लेती थी वो दोस्त जो उसकी दुआओं में रहता था मुहबत एक रोज उसे भी होगी उसका दिल कहता था मगर तकदीर को कुछ और ही मनजूर था उस दिल को फिर से सजा मिली जो बेकुसूर था उसकी हर ख्वाई शर्मान को अंदर से तोड़ गया अपनी आदत लगा कर हाँ वो सक्स उसे छोड़ गया वो आखरी बार बात करने को भी गिड़ गिड़ाती रही वो बिंदास सी लड़की बेवस सी नजर आती रही कई दिन बेचैन रही कई रातों तक सो नहीं पाई अपना ही कुसूर धूरती रही कभी उसके खिलाफ हो नहीं पाई बहुत वक्त लगा उसे इस बात पर यकीन करने में मगर उसे तरस नहीं आया था यह गुना संगीन करने में सुना है अबो लड़की दिल की बातों पर यकीन नहीं करती है सबसे हसके मिलती है किसी को करीब नहीं करती है और अगर वो कभी अब टकराया उससे तो शायद पहचान भी न पाए और अगर अब वो कभी टकराया उससे तो शायद पहचान भी न पाए वो नाजुक सी लड़की अब पत्थर सी दिखती है हर रोज खुद से एक सवाल करती है हर रोज खुद से एक सवाल करती है क्या मैंने महबत की थी जिससे वो सक्स यही था हर रोज खुद से सवाल करती है कि क्या मैंने महबबत की थी जिससे क्या वो सक्स यही था अगर मेरी महबबत गलग थी तो क्या जो उसने किया वो सही था बहुत बहुत सुक्री आपका हम विदाल यंगी एक आखरी सेर के साथ कि हम भी बच जाते शायद हम भी बच जाते शायद बरबाद होने से दिलों से खेलने का हुनर आना चाहिए था किसी ने पूछा कि आपको महबबत क्यों हुई किसी ने पूछा कि आपको महबबत क्यों हुई हमने मुस्कुरा कर कहा कि बरवादी को बहाना चाहिए था